नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में उत्पाद दुकानों में नौकरी के लिए मांगे जा रहे चालीस हजार रुपये। सरकार के अधीन दो मई से संचालित हजारीबाग जिले के उनासी शराब दुकानों में एक सौ अंठावन सहायक और उनासी सुपरवाइजर की नियुक्ति होनी है। बता दें, नियुक्ति स्थानीय युवकों की होगी और इसके लिए उपायुक्त द्वारा गठित जिला समिति ने बाकायदा नियोजनालय के माध्यम से आवेदन मांगे गए। अभ्यर्थियों से शपथ पत्र लिया गया और उनकी सहायक उत्पाद कार्यालय में बाकायदा समिति का गठन कर आवेदनों की स्क्रूटनी भी की गई। पूरी प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने के लिए विभाग की ओर से नियोजनालय द्वारा भेजे गए सात सौ अट्ठाईस नाम के आलोक में तीन सौ पैंतीस आवेदकों को सफल बता राज्य उत्पाद कार्यालय को सूची भी भेजी गई, परंतु ये सारे जांच आवेदन और स्क्रूटनी दिखावे के थे। बता दें, अब इन शराब दुकानों में नियुक्ति उन्हीं का होना है जिन्हें कंपनी चाहेगी और जो नियुक्ति के लिए पैसा देगा, जिसकी कवायद दो मई से सरकार द्वारा नियुक्ति एजेंसी और उनके दलालों के माध्यम से की जा रही है। नियुक्ति के लिए चालीस हज़ार से लेकर साठ हज़ार रुपये तक मांगे जा रहे हैं। मौसम में बदलाव का असर देखने को मिल रहा है। राजधानी रांची में कहीं कहीं गर्जन व वज्रपात के साथ साथ हल्की बारिश के बाद तापमान में गिरावट दर्ज किया गया है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि Jharkhand और पश्चिम बंगाल में अंडमान निकोबार में बन रहे निम्न दबाव क्षेत्र का असर कई हिस्सों में देखने को मिला। पिछले तीन दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश से राजधानी का तापमान में गिरावट हुआ है। मौसम विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि राज्य के दक्षिणी पूर्वी यानी पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां समेत पूर्वी हिस्से देवघर, dumka, गोड्डा, जामताड़ा, गिरिडीह, पाकुड़ व साहेबगंज के अलावे मध्य यानी रांची, रामगढ़, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी में बारिश का पूर्वानुमान है। हेमंत सोरेन आज इस्तीफा के विकल्प पर करेंगे चर्चा। Jharkhand में राजनीतिक गहमागहमी के बीच गुरुवार की रात मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैदराबाद से रांची पहुंचे। एयरपोर्ट से बगैर किसी लाव लश्कर और सुरक्षा के वे अपने सरकारी आवास कांके रोड आए। यहां उन्होंने अपने विश्वस्तों के साथ मंत्रालय की। विश्वस्तों से मिली जानकारी के अनुसार हेमंत सोरेन के पास क्या क्या विकल्प है और वे किसके आधार पर क्या कदम उठाए, इसकी चर्चा हुई। एक विकल्प यह भी कि वह चुनाव आयोग से जवाब देने के लिए कुछ वक्त की मांग कर सकते हैं या आयोग को जवाब देकर उसके अगले कदम का इंतजार कर सकते हैं। दूसरा विकल्प वह कि राजभवन में इस्तीफे की पेशकश कर सकते हैं। इस स्थिति में शिबू सोरेन को राज्य की बागडोर सौंपी जा सकती है। हालांकि हेमंत क्या कदम उठाएंगे, इस पर उनकी ओर से कुछ नहीं कहा गया। पार्टी के पदाधिकारी भी मौन हैं।
गुमला में चिकन पॉक्स फैलने के बाद पंद्रह दिनों के लिए स्कूल बंद। गुमला ज़िले के भरनो प्रखंड के अताकोरा गाँव में चिकन पॉक्स महामारी से 150 बच्चे और 50 ग्रामीण संक्रमित होने की खबर गुरुवार को प्रकाशित होने के बाद स्वास्थ्य विभाग गुमला और शिक्षा विभाग गुमला हरकत में आया। गुरुवार को चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर अखिलेश टोपनो के निर्देश पर चिकित्सा कर्मी गाँव पहुँचे, जहाँ संक्रमित बच्चों एवं ग्रामीणों के बीच दवा का वितरण किया। घर घर जाकर दवा दी गई, साथ ही लोगों को इस बीमारी के प्रति जागरूक किया गया। किसानों को 50 प्रतिशत अनुदान पर धान के बीज दे रही सरकार। Jharkhand सरकार किसानों को आधे दाम पर धान का बीज दे रही है। बीज विनिमय एवं वितरण कार्यक्रम योजना 2022 अंतर्गत सरकार द्वारा किसानों को खरीफ फ़सलों के बीज 50 प्रतिशत अनुदान पर उपलब्ध कराए जा रहे हैं। इस योजना का लाभ लेने के लिए किसान भाई बहन अपने ज़िले के कृषि विभाग या पैक्स से संपर्क कर सकते हैं। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने बताया कि मई के पहले सप्ताह से बीज वितरण कार्यक्रम शुरू होगा। पिछले साल की तरह मई के पहले सप्ताह से खरीफ का बीज बांटा जाएगा। Jharkhand में एक जुलाई से सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध। केंद्र सरकार ने एक जुलाई से सिंगल यूज़ प्लास्टिक को पूर्ण रूप से बंद करने का आदेश दिया है। इसे राज्य में पूरी तरह से लागू किया जाएगा। इस तिथि के बाद अगर किसी के पास सिंगल यूज़ प्लास्टिक मिलता है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। डोरंडा के पलास सभागार में Jharkhand प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड की ओर से आयोजित कार्यक्रम में बोर्ड के चेयरमैन एक रस्तोगी ने उक्त जानकारी दी है। उन्होंने इस क्षेत्र में काम करने वाली कंपनियों के प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए कहा है कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर प्रतिबंध था, लेकिन हम लोगों ने अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों का निर्वहन नहीं किया। पंचायत चुनाव में नहीं मिलेगा 175 कंपनी केंद्रीय बल। Jharkhand में पंचायत चुनाव के लिए अब केंद्र अतिरिक्त बल नहीं देगा। Jharkhand में तैनात केंद्रीय बल से ही Jharkhand पुलिस को चुनाव कराना होगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इससे संबंधित निर्देश जारी कर दिया है और Jharkhand पुलिस के प्रस्ताव को अस्वीकृत कर दिया है। Jharkhand पुलिस ने नक्सल क्षेत्र को देखते हुए केंद्र से 175 कंपनी अतिरिक्त केंद्रीय बल की मांग की थी, जिसे केंद्र ने देने से इनकार कर दिया है। Jharkhand पुलिस ने केंद्र को भेजे अपने प्रस्ताव में यह तर्क दिया था कि राज्य के 24 जिलों में से 16 जिले नक्सल प्रभावित हैं। जून में पहली से सातवीं के बच्चों का फिर से होगा मूल्यांकन। Jharkhand के प्राथमिक स्कूलों के बच्चों का जून में फिर से मूल्यांकन किया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। परीक्षा का आयोजन गर्मी की छुट्टी के बाद जून के पहले या दूसरे सप्ताह में हो सकेगा। शिक्षा विभाग ने परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र सेट करने की ज़िम्मेदारी Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान परिषद को दी है। इससे पहले 31 मार्च को तीसरे से सातवीं के बच्चों का मूल्यांकन किया गया था।
इसमें पाँचवीं से सातवीं के बच्चों का ओएमआर सीट पर और पहली दूसरी के उत्तर पुस्तिका में ऑब्जेक्टिव सवाल पूछे गए थे। इसमें पहली दूसरी के बच्चों का मूल्यांकन नहीं किया गया था। अब शिक्षा विभाग पहली से सातवीं के सभी बच्चों का मूल्यांकन करने जा रहा है। चौदह मई को पहले चरण का मतदान। Jharkhand पंचायत चुनाव के पहले चरण के लिए चौदह मई को मतदान होना है। ऐसे में चुनाव को लेकर Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग से लेकर जिला प्रशासन ने तैयारी तेज कर दी है। इसके तहत जिला प्रशासन की टीम ने Ranchi के मोराबादी स्थित फुटबॉल स्टेडियम का निरीक्षण किया। इस दौरान समृद्ध संबंधी अधिकारियों से polling party, dispatch centre management कर्मियों की बैठक की व्यवस्था और मैपिंग सुविधा के बारे में जानकारी ली। बता दें, पोलिंग पार्टियों को सुबह छह बजे से ही मतदान केंद्र के लिए रवाना किया जाएगा। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के लिए बैलगाड़ी पर दुल्हन को ले गए दूल्हे राजा। धनबाद के राजगंज से बुधवार की सुबह एक दूल्हे राजा बैलगाड़ी पर अपनी दुल्हनिया लेकर बोकारो के लिए रवाना हुए तो रास्ते में लोग हैरत से देखने के साथ तारीफ भी करते दिखे। दरअसल बोकारो के हरला थाना क्षेत्र के सेक्टर ग्यारह स्थित भतुआ से नंदलाल महतो के पुत्र सुखलाल महतो की बारात राजगंज थाना क्षेत्र के दलूडीह चुंगी निवासी कामेश्वर महतो के यहाँ तीन मई को गई थी। इसमें बाराती जमकर नाचे, भीड़ भी जुटी। बारात की तारीफ इसलिए हुई कि फिर से लोग पुरानी परंपरा को अपना रहे हैं। बता दें, इसके अलावा शादी की खास बात यह थी कि कार्ड से लेकर बैलगाड़ी तक पर उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का जिक्र था। बैलगाड़ी की चारों ओर झारखंडियों की पहचान उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान स्थानीय नीति बनाने की मांग अंकित थी। धन्यवाद।